हेलो नमस्ते दोस्तों। वेलकम टू माय चैनल कैसे हैं आप लोग? आज हम करेंगे BALASANA. BALASANA is also known as baby pose और शिशु पोज। सबसे पहले वज्रासन पर बैठ जाना है। दोनों पैरों पर थोड़ा सा गैप रखना है। नीज पर भी इनहेल करते हुए हाथों को सामने लाइए, फिर एक्सहेल करते हुए झुक जाना है। सर को नीचे फ्लोर पर लगाइए। दोनों हाथों को ढीला करते हुए फ्लोर पर लगाना है। हाथों पर स्ट्रेच नहीं देना है। जितना आप श्वास को होल्ड पर रख सकते हैं उतना ही कीजिए, ज़्यादा नहीं करना है। इनहेल करते हुए वापस आ जाइए। अगर आपके हाथ फ्लोर टच नहीं कर पा रहे हो तो ऐसे हाथों को एक के ऊपर एक रखिए ताकि आपकी नेक को आराम मिले। अगर आपको सर्वाइकल की प्रॉब्लम है तो आपको नेक को नीचे नहीं लाना है। बस ऐसे हाथों को रिलैक्स करके फ्लोर पर लगाइए और सर को ऐसे उठाकर बैठ जाइए। इनहेल करते हुए वापस आकर वज्रासन पर बैठ जाइए। BALASANA मेंटल स्ट्रेस को रिड्यूस करता है और हमारे बॉडी को एक्टिव करता है। ये आसन हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। पूरे शरीर पर ब्लड सर्कुलेशन होने की वजह से हमारे बॉडी पर एनर्जेटिक फील होता है। Heart, BP, cholesterol, blood sugar आदि बीमारियों को दूर करने में मदद करता है। ये आसन स्पाइन को फ्लेक्सिबल करता है और हमारी स्टोमक के जो फैट्स होते हैं उनको बर्न करने में मदद करता है। लड़कियों की पीरियड्स की प्रॉब्लम जैसे थकना, दर्द, दिक्कत आने से राहत मिलती है। BALASANA से ब्लड सिर पर पहुंच जाती है। इससे हमारी फेस की ग्लो बढ़ जाती है। माइंड पावर को इंक्रीज करता है और ध्यान को केंद्रित करने में मदद करता है BALASANA। पर याद रखिए, प्रेग्नेंट लेडी ये आसन न करें। अगर आपको हाई बीपी, माइग्रेन हेडेक का प्रॉब्लम हो, घुटना, स्पाइन, एंकल में प्रॉब्लम हो तो आपको ये आसन अवॉइड करना होगा।